Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान State Quota counseling के लिए seven government colleges Rajasthan medical society के अधीन आती हैं, जिन्हें राज एमईएस कहा जाता है। इनमें तीन प्रकार की fees होती है। कुछ सीट्स government fees की हैं, कुछ सीट्स मैनेजमेंट की हैं और कुछ सीट्स एनआरआई की हैं। government कॉलेज में मैनेजमेंट seat का ऑप्शन इंडिया में राजस्थान स्टेट में ही है, बाकी किसी भी स्टेट में नहीं है। मैनेजमेंट seat पर राजस्थान के डोमिसाइल कैंडिडेट ही admission ले सकते हैं। ये कॉलेजेज medical education सोसाइटी के अधीन आने के कारण सोसाइटी ने इनकी सेशन 21-22 के लिए fees जारी कर दी है, यानी कि इनका नया fees स्ट्रक्चर जारी किया है जिसमें 5% का इंक्रीमेंट है। आरयूएचएस जयपुर और जीएमसी झालावाड़ में भी पेमेंट सीटें हैं, लेकिन इनका fees स्ट्रक्चर अभी जारी नहीं किया गया है। बाकी government जो पुरानी medical कॉलेजेज हैं उनके साथ ही इनका fees स्ट्रक्चर जारी किया जाएगा। तो जैसे ही बाकी का fees स्ट्रक्चर जारी होगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो पहले इन सेवन government medical कॉलेजेज की तीनों प्रकार की seat की fees के बारे में हम जानकारी ले लेते हैं। तो इनकी जो government कोटा की fees है उनकी fifty seven thousand nine hundred rupees per year tuition fees है। मैनेजमेंट seat की जो fees है वो seven lakh eighty seven thousand five hundred rupees है, जो पिछले साल सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड थी। इस बार thirty seven thousand five hundred का इंक्रीमेंट हुआ है, यानी कि फाइव परसेंट की बढ़ोतरी हुई है इसमें। एनआरआई fees की बात करें तो इसमें फर्स्ट ईयर admission के टाइम में, अ, फर्स्ट और सेमेस्टर की जो अमाउंट है उसका अमाउंट है वो thirty one thousand five hundred USD रहेगा। इसके अलावा जो बाकी सेवन सेमेस्टर बचेंगे उनकी पर सेमेस्टर की fees fifteen thousand seven hundred five USD रहेगी पर सेमेस्टर। जो टोटल इसकी जो fees रहेगी तकरीबन वन करोड़ टेन लाख के नियर बाई रहेगी ये। तो ये इनकी fees है तीनों प्रकार की ट्यूशन fees. अब मैं आपको बताता हूं कि ट्यूशन fees के अलावा इन कॉलेजेस में अदर चार्जेज, हॉस्टल चार्जेस क्या रहेगा। तो इसमें ट्यूशन fees के अलावा, अ, दो प्रकार की fees रहती हैं। एक तो ओनली फर्स्ट ईयर के टाइम में डिपॉजिट करनी पड़ेगी आपको, वो admission fees होगी, इसके बाद में सिक्योरिटी fees होगी, वो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रहेगी। इसके बाद जो एवरी ईयर डिपॉजिट करनी है, जैसे हॉस्टल चार्ज हो गया, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस हो गया, तो ये total fifty one thousand per year deposit करने होंगे। ये मैं यहाँ पर हॉस्टल की टू सीटेड, रूम की बात कर रहा हूँ, बाकी इसमें वन सिंगल सीटेड भी हैं और ट्रिपल सीटेड भी हैं, तो इसमें मैंने यहाँ पर डबल सीटेड रूम का ही चार्ज जोड़ा है, तो ये फिफ्टी वन थाउजेंड के नियर बाई रहेगा पर ईयर का। तो आपकी एक तो ट्यूशन fees हो गई, एक पर ईयर अदर चार्जेस हो गए, इसके अलावा आपका मैस का एक्सपेंस रहेगा वो तकरीबन थ्री थाउजेंड पर ईयर के नियर बाई रहेगा, यानी कि ये थर्टी सिक्स से फोर्टी थाउजेंड पर ईयर के बीच में मैस का चार्ज रहेगा। तो इसमें टोटल हम ट्यूशन fees के अलावा अदर चार्जेस की बात करें तो ये तकरीबन वन लाख के नियर बाई रहेगा, और जो इसकी fees है वो seven lakh eighty seven thousand हो ही चुकी है। तो ये टोटल हम मान रहे हैं कि इसका सब कुछ मिला के नाइन लाख से ज़्यादा ही बैठेगा, जो government की मैनेजमेंट seat की fees है, पेमेंट seat की fees है। इसमें फिर से बता देता हूं कि आर यू एच एस और झालावाड़ की पेमेंट seat की fees अलग होगी, वो इसमें शामिल नहीं है। ये नए जो सेवन कॉलेजेस हैं उनकी ये fees रहेगी। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी इसमें fees स्ट्रक्चर के बारे में, राजस्थान की जो मैनेजमेंट सीटें हैं government कॉलेजेस में उनकी fees के बारे में जानकारी थी। बाकी जैसे ही अपडेट मिलेगा बाकी अदर fees का या अदर स्टेट registration का तो हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।